Hey everyone, welcome to my channel it's all about you with Anupama. कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप अपने घरों में स्वस्थ होंगे, सेफ होंगे। आज की मेरी होम रेमेडीज़ हैं हमारे टीनेजर्स के लिए, खासकर हमारी गर्ल्स के लिए, जिनको टीन एज में ये समस्या बहुत ज़्यादा होती है। ये है पिंपल्स की प्रॉब्लम। पिंपल्स इस एज में बहुत ज़्यादा हो जाते हैं और इनके निशान भी रह जाते हैं। अगर आप भी स्किन पर एक्ने, पिंपल्स, पिगमेंटेशन जैसी समस्याओं से परेशान हैं तो हम आपको आज बताने जा रहे हैं ऐसे घरेलू फेस पैक जो बहुत असरदारक हैं। कई बार हर तरह के स्किन केयर प्रोडक्ट्स यूज़ करने के बाद भी आपकी स्किन रूखी और बेजान नज़र आती है। ऐसे में हमारी सलाह आपको यही है कि केमिकल वाले प्रोडक्ट्स का यूज़ ज़्यादा ना करें, इनकी जगह आप घरेलू चीज़ों का इस्तेमाल करें। ऐसा हम इसलिए कह रहे हैं क्योंकि सही क्वांटिटी में अगर होममेड चीज़ों का यूज़ किया जाए तो पिंपल्स और एक्ने की समस्या से लेकर स्किन कलर तक में कमाल का बदलाव देखा जा सकता है। हम आपको ऐसे फेस पैक बताने जा रहे हैं जो बहुत ही असरकारक हैं। उनमें सबसे पहले है मुल्तानी मिट्टी और गुलाब जल। दो चम्मच मुल्तानी मिट्टी, एक चम्मच दही, दो तीन बूंदे गुलाब जल को अच्छी तरह मिक्स कर लें। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं। तकरीबन 10 मिनट रखने के बाद ठंडे पानी से धो लें। यह पैक हफ्ते में तीन बार लगाएं। इसमें पाए जाने वाले anti microbial, antioxidant, mineral, vitamins skin में ऑयल को कंट्रोल कर नमी प्रदान करते हैं। उसके बाद है नीम की पत्तियों का पेस्ट। नीम की पत्तियां स्किन के लिए दवा का काम करती हैं। 9 से 10 नीम की पत्तियां का पेस्ट बना लें। इसमें चार चुटकी हल्दी का पाउडर मिला लें। इस पेस्ट को चेहरे पर लगाएं। जब पेस्ट सूख जाए तो ठंडे पानी से धो लें। यह पेस्ट पिंपल्स के साथ स्किन के दाग धब्बे भी क्लीन कर देगा। उसके बाद है संतरे का छिलका। संतरे के छिलकों का पाउडर बना लें। तीन चम्मच पाउडर में चार चम्मच दूध, एक चम्मच नारियल का पानी, दो से चार चम्मच गुलाब जल मिक्स करके पैक बना लें। हफ्ते में चार से पाँच बार इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। दरअसल संतरा स्किन में एंटीऑक्सीडेंट्स देता है जो स्किन की ओवरऑल हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद है। उसके बाद है एलोवेरा जेल और शहद। यह फेस पैक हर तरह की स्किन के लिए बेस्ट है क्योंकि ये नेचुरल है, इसलिए स्किन को हेल्दी रखने में भी मदद करता है। फेस पैक बनाने के लिए एलोवेरा जेल का एक चम्मच लें और इसे एक चम्मच शहद के साथ मिलाकर मिक्स कर लें। इसे फेस पर 10 से 12 मिनट तक रहने दें। शहद में पाए जाने वाले antioxidant, anti microbial, mineral skin के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं।
टीन एज में चेहरे पर कील मुहासे निकलना आम बात होती है। हालाँकि आजकल धूल मिट्टी और गंदगी की वजह से चेहरे पर ऑयल आ जाता है और कील मुहासे निकल आते हैं। उसके बाद है बेसन और गुलाब जल। बेसन में गुलाब जल और नींबू का रस मिलाकर पेस्ट बना लें। इस पेस्ट को चेहरे और गर्दन पर अच्छे से लगाकर सूखने दें। इसके 10 मिनट बाद चेहरे को साफ पानी से धो लें। इसके बाद है नींबू के जैस जूस और एक चम्मच शहद का पैक। फेस पैक बनाने का तरीका इसमें यह है, शुरुआत के लिए सबसे पहले एक कटोरी लें और उसमें नींबू का जूस डाल लें। इसके बाद इसमें शहद मिलाएं। दोनों चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लें। इस मिश्रण को अपने चेहरे पर पिंपल्स वाली त्वचा पर लगाएं। तकरीबन 15 मिनट के बाद त्वचा को धो लें। त्वचा को हल्के गुनगुने पानी से धोएं। उसके बाद है बर्फ़ का सेक करना। एक छोटे बर्फ़ के टुकड़े को एक साफ कपड़े में लपेट लें और धीरे-धीरे उसे अपने एक्ने पर रगड़ें, लेकिन ध्यान रखें कि इसे ज़्यादा देर तक एक्ने पर ना रखें। उसके बाद है टूथपेस्ट। आप रुई में थोड़ा सा टूथपेस्ट लेकर एक्ने पर लगाएं। ऐसा करने से आपके एक्ने पर बहुत आराम मिलेगा। ध्यान रहे कि सफ़ेद टूथपेस्ट का ही इस्तेमाल करें, जेल टूथपेस्ट का इस्तेमाल ना करें। उसके बाद है टी-ट्री ऑयल और ऑलिव ऑयल। एक कटोरी लें, उसमें टी-ट्री ऑयल और जैतून के तेल को मिला लें। अब इस तेल के मिश्रण को आप रुई से या उंगली से एक्ने पर लगाएं और उसे तकरीबन 10 मिनट के बाद वॉश कर लें। उसके बाद है लहसुन का पेस्ट। लहसुन की कलियों का पेस्ट बनाकर उसमें थोड़ा सा पानी मिला लें। इस पेस्ट को सीधे एक्ने पर लगाएं। इस्तेमाल से पहले लहसुन का रस पानी में पूरी तरह से घुलने दें। इसके बाद ही तैयार हुए पेस्ट को मुहासे पर लगाएं। पेस्ट को पाँच से दस मिनट तक लगा रहने दें, फिर उसे पानी से धो लें। पिंपल्स में और एक्ने में बेकिंग सोडा भी बहुत फ़ायदेमंद होता है। बेकिंग सोडा में पर्याप्त मात्रा में पानी मिलाकर उसका पेस्ट बना लें। पाँच मिनट तक इस पेस्ट को एक्ने पर लगा रहने दें और फिर इसे पानी से धो लें। शहद, अपनी साफ उंगली से शहद को एक्ने पर लगाएं। अब इसे 20 से 25 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ दें, क्योंकि शहद काफ़ी देर तक ड्राई होता है। फिर उसे पानी से धो लें। ये थे मेरे आज के घरेलू उपाय पिंपल्स दूर करने के। पिंपल्स इससे ठीक तो होंगे ही, उसके निशान जो रह जाते हैं जिससे हमारी गर्ल्स बहुत परेशान हो जाती हैं और उससे ये प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.